Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करेंगे about the result of TYBCOM जो अभी डिस्प्ले हुआ है एंड रिजल्ट लिखने के बाद बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि Revaluation की प्रोसीजर क्या होने वाली है, कैसे हमें Revaluation करना है, photo copy किस तरीके से हम हमारे पेपर की मंगा सकते हैं। काफ़ी सारे बच्चों के कमेंट्स मिल रहे थे, तो उस बेसिस पे ये वीडियो काफ़ी आपको हेल्पफुल होने वाला है। और इस वीडियो में हम सेम सिक्स के डेट्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे, सेम सिक्स के जो डेट्स आए हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे, SEM 5 एडिशनल का एग्ज़ाम जो होने वाला है उसके डेट के बारे में डिस्कस करेंगे, और जिन लोगों को KT लगा है उन लोगों को KT के लिए किस तरीके से आगे प्रिपरेशंस करना है ताकि उनकी जो ओवरऑल एडिशनल एग्जाम हो वो क्लियर हो पाए। We will be discussing about all this points, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूले ताकि उनको भी पता चले एग्जैक्टली कि किस तरीके से Revaluation का फॉर्म भरना है, photo copy के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि बहुत सारे बच्चों को 40 मार्क्स, 42 मार्क्स, किसी को और कम मार्क्स मिले हैं। और अगर आपको ऐसे लगता है, अगर आपको एक्सपेक्टेड है कि आपको आ, उतने मार्क्स नहीं मिलने चाहिए, उससे ज़्यादा मार्क्स मिलने चाहिए, तो आप फिर photo copy एंड Revaluation की प्रोसीजर को कैसे फॉलो करोगे उसके बारे में फ़िलहाल डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है मुंबई यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है उसके ऊपर आपको जाना है। मुंबई यूनिवर्सिटी की वेबसाइट आपको यहाँ पे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, that will be mu dot A C dot in. जैसे ही आप इस वेबसाइट को खोलोगे तो ये जो पेज आपके सामने दिख रहा है वो पेज आपके सामने खुल जाएगा और उसके जो टॉप में आपको दिखेगा home, about, officers, examination section वगैरह ऐसे पॉइंट्स आपको दिखेंगे। इसमें से सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो है वो है एग्जामिनेशन। इस एग्जामिनेशन पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप इस एग्जामिनेशन पे क्लिक करोगे वैसे आपको नीचे जाना है। नीचे जाओगे तो आपको यहाँ पे रिलेटेड लिंक्स दिखेगा। ये रिलेटेड लिंक्स जो है वो आपको देखना है। इस रिलेटेड लिंक्स में आपको और नीचे जाना है और नीचे जैसे आप जाओगे उसमें आपको application for revaluation and photocopy दिखेगा। तो application for revaluation and photocopy में हमें क्या करना है, हमें इस पे जाके क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे तो यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई के कुछ इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे, जो इंस्ट्रक्शंस आपको ध्यान से पढ़ने हैं एंड उसके बेसिस पे आपको Revaluation का फॉर्म जो है आ, वो ऑनलाइन फॉर्म आपको भरना है। Enter your seat number, hall ticket लेके बैठना है। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपको प्रॉपर वेरीफाई करके फिलअप करनी है, बिकॉज यहाँ पे काफ़ी सारी गलती हो सकती है।
फिर इन्होंने यहाँ पे एक मैसेज लिखा है, अगर आप यहाँ पे देखो तो पेमेंट जैसे ही करोगे, पेमेंट के लिए बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है। डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, फ़ोन पे है, वॉलेट है, उससे आप पेमेंट कर सकते हो। और यहाँ पे बोला है the scan copy of your answer book will be mailed to email which you have provided, please ensure that you have entered your correct email address. तो ईमेल एड्रेस आपको करेक्टली यहाँ पे फिलअप करना है और अगर आप प्रॉपरली ईमेल एड्रेस को फिलअप करोगे और ये सारी प्रोसीजर्स को फॉलो करोगे तो आपको ओवरऑल आपके ईमेल के ऊपर, मेल के ऊपर आपको Photo Copy जो है वो मेल की जाएगी। तो बेसिकली इस तरीके से आप revaluation का जो फॉर्म है या Photo Copy का जो फॉर्म है वो आप फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड फॉर एप्लीकेशन में जाना है। जैसे ही आप प्रो-, प्रोसीड फॉर एप्लीकेशन में जाओगे तो ये आपके सामने लिंक्स खुल जाएगी और इसमें आपको देखना है कि बीकॉम सेमेस्टर 5 यहाँ पे एक लिंक आ जाएगी। फिलहाल यहाँ पे लिंक नहीं है, तो यहाँ पे जैसे ही लिंक आएगी आप उसके अंदर जब क्लिक करोगे तब आप Photo Copy एंड revaluation के प्रोसीजर को फॉलो कर सकते हो। फिलहाल इसमें लिंक अभी तक नहीं आई है, जैसे ही इसमें लिंक आएगी वैसे you can go for revaluation, वैसे आप इसमें Photo Copy के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर सकते हो। तो अभी आपको रेगुलर बेस के पे बेसिस पे इस वेबसाइट को विजिट करना है और जैसे जैसे मैंने आपको प्रोसीजर बताया वैसे वैसे करना है और अकॉर्डिंगली आपको फॉलो करना है। एंड जैसे ही यहाँ पे लिंक डिस्प्ले हो जाएगी वैसे you can go for revaluation and photo copy. जो भी फीस रहेगा वो आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा एंड अकॉर्डिंगली आप ऑनलाइन बेस पे फीस को पेमेंट करके revaluation जो है वो कर सकते हैं। चलो अभी हम डिस्कस करते हैं जो यूनिवर्सिटी के रिसेंटली सर्कुलर में डेट्स आए हैं उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन करेंगे ताकि ओवरऑल, अ, आपको भी पता चले कि कैसे डेट्स हमारे आ चुके हैं एंड उसके बेसिस पे हमको किस तरीके से प्रिपरेशन करना है। तो अगर हम बीकॉम की बात करें, बहुत सारे डेट्स हैं यहाँ पे। अगर हम TYBCOM की बात करें तो TYBCOM का जो ओवरऑल चॉइस बेस सिस्टम है, तो TYBCOM choice base system जो यहाँ पे 20 नंबर पे आपको दिख रहा है, दिस चॉइस बेस अगर हम देखें तो एग्ज़ाम का डेट है आपके पास फिफ्थ अप्रैल, तो स-, सेमेस्टर 6 टेंटेटिव डेट यहाँ पे दिया हुआ है and that is fifth of April. लेकिन, अ, टाइम टेबल जैसे ही आ जाएगा, ये टाइम टेबल तो बेसिकली इसी डेट्स के बेसिस पे बनता है, लेकिन ये आपको डेट याद रखनी है, मतलब आपको अपना सेम 6 का प्रिपरेशन, अ, जल्द से जल्द करना होगा। और मैं आपको बताऊंगा अभी कि सेम 6 का प्रिपरेशन या SEM 5 जिनको भी KT लगा है वो लोग किस तरीके से प्रिपरेशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं, कैसे अपने सेक्स, अ, सेम 6 के प्रिपरेशन को और अच्छी तरीके से, अ, इम्प्रूव कर सकते हैं, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो लास्ट तक बने रहे।
अगर हम सेम सिक्स के एग्ज़ाम की बात करें तो वहाँ पे डेट वाइज देखा जाए तो यहाँ पे दिया है and that is fifth of April. हम अभी आगे बढ़ते हैं। एडिशनल एग्ज़ाम जो लोग KT की एग्ज़ाम देंगे SEM 5 की, तो SEM 5 की जो KT की एग्ज़ाम है वो अगर हम यहाँ पे देखें तो SEM 5 की KT की एग्ज़ाम आपको यहाँ पे SEM 5 choice base revise 2018 24 number की सीरीज़ पे है and the date is twenty fifth of April. तो SEM 6 की एग्ज़ाम आपकी फिफ्थ ऑफ अप्रैल से डेट इन्होंने दिया है। टाइम टेबल जैसे ही आ जाएगा यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे आपको टाइम टेबल मिल जाएगा। एंड SEM 5 की जो डेट इन्होंने दी है एडिशनल एग्ज़ाम की, जो लोग ATKT में अपियर करेंगे अभी जिनका क्लियर नहीं हुआ है, and that is the date twenty fifth of April. अब ये डेट्स तो आपके सामने आ चुके हैं। काफ़ी सारे बच्चे ये सोच रहे हैं कि हमने अभी तक पढ़ाई स्टार्ट नहीं की है, अभी अगर देखा जाए तो सिर्फ हमारे पास वन मंथ इन हैंड है, तो अभी कैसे प्रिपरेशन करें। तो डोंट वरी अबाउट इट, आपको मैं तरीका बताता हूँ कैसे प्रिपरेशन करना है। आपको यूट्यूब पे जाना है और यूट्यूब पे चैनल का नाम है last minute revision with RSM। तो आप जैसे ही last minute revision with RSM के चैनल पे जाओगे, ये चैनल का नाम है, ये लोगो है last minute revision with RSM। काफ़ी बच्चों को इसका बेनिफिट मिलता है, काफ़ी बच्चों ने इसका बेनिफिट लिया है और काफ़ी बच्चे इन वीडियोस के बेसिस पे अच्छा खासा परफॉर्म करे हैं प्रीवियस एग्जाम्स में भी और अभी भी के एग्जाम्स में भी। तो अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हो, चैनल के साथ पहली बार जुड़ने वाले हो, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में जैसे ही आप जाओगे यहाँ पे आपको TYBCOM SEM 5 की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। TYBCOM SEM 5 की प्लेलिस्ट आप ओपन करें, उसमें आपको सारे वीडियोस लाइन बाय लाइन मिल जाएंगे और मैंने कुछ शॉर्ट्स भी क्रिएट करके रखे हैं जिसके बेसिस पे आपके काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो रिवाइज हो जाएगी। तो लास्ट मोमेंट में क्या पढ़ना है, लास्ट मोमेंट में कैसी सारी चीज़ें पढ़नी है, वो सारी चीज़ों के लिए वीडियोस भी आपको मिलेंगे। और last minute revision का ऐप भी अवेलेबल है प्ले स्टोर में, वो last minute revision with RSM का ऐप डाउनलोड करना ना भूले, ऐप डाउनलोड कर ले। वहाँ पे भी काफ़ी सारे पीडीएफ्स में शेयर करते रहता हूँ, बिकॉज यूट्यूब में मैं आपको पीडीएफ डायरेक्टली शेयर नहीं कर सकता, तो डायरेक्टली यहाँ पे शेयर करने का ऑप्शन नहीं होता है, इसलिए हमने ऐप भी बना लिया है। वहाँ पे आपको बहुत सारे पीडीएफ्स मिलेंगे, वीडियोस मिलेंगे और काफ़ी सारे कोर्सेज भी आपको मिलेंगे वहाँ पे, जो आपके एग्ज़ाम के प्रिपरेशंस में आपको हेल्प जो है वो कर सकते हैं। तो these are the various videos already बनाए हैं। तो जिन लोगों को डर लग रहा है कैसे हम 40 मार्क्स लाए, कैसे हम पास होए, तो अकॉर्डिंगली एडिशनल एग्जाम में आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
सारी चीज़ें आपको मिलने वाली है। और डिस्क्रिप्शन में एक लिंक अवेलेबल है Whats App Group का। अगर आपको Financial Accounting, Cost Accounting और टैक्सेशन इन तीन सब्जेक्ट में से किसी में भी KT है तो Whats App Group ज्वाइन करना ना भूले। वहाँ पे वीडियोस के रेगुलर लिंक्स शेयर होते रहते हैं और गाइडेंस लेक्चर्स भी वहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसके बेसिस पे थोड़ा खासा हेल्प हमारे तरफ से आपको हो पाए इन योर एडिशनल एग्जाम, ताकि एडिशनल एग्जाम किस तरीके से प्रिपरेशन करके आपको ओवरऑल 40 मार्क्स लाने हैं उसके बारे में भी आपको हेल्प इस चैनल के बेसिस पे मिलेगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले आप, बिकॉज इसका बेनिफिट आपको ही मिलने वाला है। आने वाले सिक्स सेम सिक्स के भी वीडियोस आपको यहाँ पे मिलेंगे, रिवीजन वीडियोस मिलेंगे, एग्जाम से पहले कुछ लाइव सेशंस होते हैं उसके वीडियोस मिलेंगे, ताकि जब आप एग्जाम में जाते हो तो काफ़ी सारी चीज़ें भूल जाते हैं, रिवीजन क्या करना है, कैसे पढ़ना है एग्जाम से पहले, वो सारी चीज़ें आपको इस चैनल पे जो है वो मिलती रहेगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो से आपको पता चला एग्जैक्टली कि कैसे revaluation का फॉर्म भरना है, तो एक लाइक करें और अगर पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। Thank you very much, bye bye, take care.